दोस्तों, rpf में कांस्टेबल के पदों पर 4208 पोस्टों पर वैकेंसी निकल कर आ चुकी है। इसका जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन रेलवे बोर्ड के द्वारा जारी कर दिया गया है। और दोस्तों, कांस्टेबल के लिए जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, उस नोटिफिकेशन में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसलिए दोस्तों, आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, प्लीज़ वीडियो को बीच में छोड़कर नहीं जाइएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। सारे इंपॉर्टेंट बातों को हम लोग यहाँ पर करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं government of India ministry of railways railway recruitment board के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो फॉर्म है ना ऑनलाइन होना 15 अप्रैल 2024 से स्टार्ट हो जाएगा और फॉर्म का जो क्लोजिंग डेट है वो है आपका 14 मई 2024। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म में अगर किसी प्रकार का आपको करेक्शन करना है उसके लिए आपको है ना 15 मई से लेकर के 24 मई तक का टाइम मिलेगा। उसके बीच अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आपको कभी करने का मौका नहीं दिया जाएगा।
और जाएगा।
दोस्तों आप देख सकते हैं कांस्टेबल पोस्ट पर वैकेंसी निकल कर आई है। Pay level in seventh C P C level three का यहाँ पर वेतन रहने वाला है। लगभग इक्कीस हज़ार सात सौ आपका प्रारंभिक वेतन होगा, आरंभिक बात वेतन, स्टार्टिंग वेतन दोस्तों आपका ये रहने वाला है। और फिर मेडिकल सुविधा जो है ना आपको बी वन की दी जाएगी। तो अगर हम लोग एज की बात करें तो कांस्टेबल के पोस्टों पर जो भर्ती आई है इसमें एज को है ना बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया गया और एज के बारे में बहुत ही अच्छे से वर्णन किया गया है। तो मैं आपको दोस्तों इस वीडियो में सारा कुछ बताने वाला हूं, आप लास्ट तक बने रहिएगा। आप यहां पर एज देख सकते हैं एक सात दो हज़ार चौबीस तक में जिनका 18 वर्ष पूर्ण रहा है वो बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और एज जो है यहाँ पर 18 से लेकर के 28 साल तक के बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और टोटल वैकेंसीज जो है 4208 पोस्टों पर वैकेंसी निकल कर आई है। बहुत ही कम है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा रहता तो ज़्यादा बेहतर होता। रेलवे को इन सभी चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। और दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन साल का छूट दिया गया है। कोविड आने के कारण जो वैकेंसी नहीं आ पाया, इसी सब के दौरान यहाँ पर तीन साल एक्स्ट्रा दिया गया है। जिनका मान लीजिए पच्चीस पच्चीस तक का बच्चा फॉर्म भर सकता है तो अब अट्ठाईस तक का बच्चा फॉर्म भर पाएगा जनरल कैटेगरी वाले। या अदर दोस्तों हम लोग स्टेजेस ऑफ एग्जाम की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो है ना पहले सी बी टी होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा।
यहाँ पर भी
उसके बाद आपका दोस्तों एग्जाम में अगर पास कर जाते हैं तो उसके बाद दोस्तों पी ई टी होगा, आपका Physical मैनेजमेंट टेस्ट होगा, फिर पी एम टी होगा, उसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो निगेटिव मार्किंग की बात करें तो आप देख सकते हैं आपका वन बाय थर्ड का निगेटिव मार्किंग रहने वाला है सी बी टी एग्जाम।
और यहाँ पर में।
दोस्तों आप देख सकते हैं नेशनलिटी जो होना चाहिए कैंडिडेट का जो फॉर्म भरने के लिए, एक candidate must be have citizen of India, सिर्फ इंडिया के ही लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर एज रिलैक्सेशन और कैटेगरी की बात करें तो आप देख सकते हैं S C S T candidate जो है उनको पाँच साल का यहाँ पर दोस्तों छूट दिया जा रहा है। और O B C non criminal criminal layer से जो कैंडिडेट आते हैं उनको तीन साल का छूट दिया जा रहा है। और यहाँ पर ex serviceman with the list of six month continuous service, मतलब जो आदमी एक्स सर्विसमैन है और कम से कम छः महीने का सेवा दे करके आए हुए हैं किसी भी जॉब में से एक्स सर्विसमैन है तो उनको यहाँ पर दोस्तों, और वो you are और ई वी डब्ल्यू एस से आते हैं तो उनको तीन साल का यहाँ पर छूट दिया जाएगा एज में। और O B C N C L से आते हैं छः साल का, एस सी एस टी से आते हैं आठ साल का दिया जाएगा। और अगर फी, फीमेल कैंडिडेट हैं और उनको दिया जाएगा U R E W S में दो साल का, ओ बी सी और एन सी एल से आते हैं पाँच साल का, एस सी एस टी से है तो सात साल का। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर एज में उनको छूट दिया जा रहा है। और यहाँ पर दोस्तों एज के बारे में बहुत ही अच्छा से बताया गया। आप यहाँ पर देखिए एज ग्रुप जो है अठारह से अट्ठाईस साल तक के बच्चे फॉर्म को भर सकते हैं। और upper limit of date of birth not earlier than, आप अगर U R E W S से आते हैं और दो सात उन्नीस सौ छियानवे आपका डेट ऑफ बर्थ है, उससे अगर पहले आपका जन्म हुआ है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। ई ओ बी सी में अगर एन सी एल से आते हैं उन्नीस सौ तिरानवे से अगर पहले आपका जन्म हुआ है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। एस सी एस टी से आते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे आपका डेट डेट ऑफ बर्थ है, आ, उसके बाद अगर इस डेट दो सात दो उन्नीस सौ इक्यानवे से आते हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म नहीं भर सकते हैं। ऑल कैंडिडेट्स एक सात दो हज़ार छः तक में जिनका जन्म हो चुका है वो बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों एज को लेकर के बहुत ही अच्छे से बताया गया, आप यहाँ पर देख क्या दोस्तों एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें, अगर आप यू आर जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपया चार्ज लगने वाला है, और एस सी और एस टी से आते हैं तो अढ़ाई सौ रुपया चार्ज लगने वाला है।
सकते हैं यहाँ पर। तो हम लोग
Physical एलिजिबिलिटी टेस्ट की बात करें, पी ई टी और पी एम टी की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों पी ई टी में दोस्तों आप यहाँ पर कैटेगरी मेल में देख सकते हैं सोलह सौ मीटर का रनिंग कराया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों पी ई टी में सिर्फ आपको पास करना है, यहाँ पर सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पर पी ई टी में यहाँ पर आपको ज़्यादा नंबर लाना है, ऐसा कुछ नहीं, सिर्फ आपको पास करना है। यहाँ पर आपको सोलह सौ मीटर का दौड़ कराया जाएगा, पाँच मिनट पैंतालीस समय सेकंड का लड़कों को टाइम दिया जाएगा। और कांस्टेबल फीमेल के लिए आठ सौ मीटर का रनिंग कराया जाएगा, तीन मिनट चालीस सेकंड का समय दिया जाएगा। और मेल कैटेगरी मेल को है ना लॉन्ग जंप करवाया जाएगा चौदह फीट और फीमेल को नौ फीट का लॉन्ग जंप करवाया जाएगा। और हाई जंप करवाया जाएगा मेल को सात चार फीट और फीमेल को तीन फीट। आपको बता दें रनिंग में आपको सिर्फ एक मौका दिया जाएगा, फीमेल हो या मेल हो दोनों को एक मौका दिया जाएगा, लेकिन लॉन्ग जंप और हाई जंप में कम से कम दो मौका दिया जाएगा। यहाँ पर नोटिफिकेशन में अच्छे से मेंशन कर दिया गया है। मैं दोस्तों यहाँ पर सारा कुछ पढ़ लिया हूँ, आप लोग आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, नहीं तो मैंने जो बताया वो बिल्कुल सही बता रहा हूँ मैं आपको। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे आइए, नीचे में आप पीएमटी में देखिएगा कि यहाँ पर U R E W S O B C को है ना, अब मेल कैटेगरी में एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए, फीमेल में एक सत्तावन। उसके बाद दोस्तों चेस्ट की बात करें तो लड़कों का चेस्ट अस्सी होना चाहिए और उसके बाद फुला करके पचासी। उसके बाद एस सी एस टी का एक साठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और फीमेल का एक बावन। और S C S T category के लड़कों का चेस्ट यहाँ पर छिहत्तर पॉइंट टू सेंटीमीटर और फुला करके इक्यासी पॉइंट टू सेंटीमीटर होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मराठाज, डोगराज, यहाँ पर जो इन सभी कैटेगरी के लिए है ना एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। उसके बाद फिर मेल के लिए एक सौ पचपन और यहाँ पर उनका चेस्ट होना चाहिए अस्सी, लड़कों का चेस्ट अस्सी, लड़कियों के लिए यहाँ पर चेस्ट रिक्वायर्ड नहीं है आपको बता दें। और उसके बाद फिर पचासी यहाँ पर एक्सपेंडेड मतलब फुला करके पचासी। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैंने चांस की बात की, यहाँ पर देख सकते हैं लॉन्ग जंप और हाई जंप में दो चांस दिया जा रहा है और यहाँ पर रनिंग में कोई चांस नहीं दिया जा रहा है। आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप अभी से अपना डॉक्यूमेंट तैयार रखें। आपका सारा डॉक्यूमेंट अगर जिनके पास जो नहीं है वो सारा कुछ बनवा करके रखें।
और इसका जो पीडीएफ का लिंक है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप मेरे टेलीग्राम पर जा करके इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं और खुद से भी पढ़ सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्मेट ऑफ सर्टिफिकेट्स में आपको दोस्तों यहाँ पर क्या क्या सर्टिफिकेट खोजा जा रहा है, A B C D F G H I करके यहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर खोजा जा रहा है, सारा डॉक्यूमेंट्स आपको बनवा करके तैयार रखना है। आप दोस्तों देख यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं नेम ऑफ पोस्ट कांस्टेबल और यहाँ पर वेतन जो आपका होने वाला लेवल थ्री का होने वाला है, आपका स्टार्टिंग सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रहने वाला है और मेडिकल सुविधा बी वन की मिलने वाली है। और आपको बता दें दोस्तों इस इस कांस्टेबल कांस्टेबल वाले फॉर्म को है ना, जो विकलांग छात्र हैं, जो डिसेबिलिटी जिनके पास है, जो विकलांगता सर्टिफिकेट जिनके पास है, जो विकलांग है, वो बच्चे इस फॉर्म को नहीं भर सकते। आप देख सकते हैं नॉट सुटेबल दिस फॉर्म, वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है इस फॉर्म को भरने के लिए होने वाला है टेंथ पास, और आप किसी भी बोर्ड से अगर टेंथ पास किए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और दोस्तों अगर हम लोग सिलेबस की बात करें तो ये एग्जाम जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है सी बी टी। और दोस्तों आपका एग्जाम जो है मैट्रिक लेवल पे होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल टाइम ड्यूरेशन जो आपका होने वाला है नब्बे मिनट का समय देने मिलने वाला है आपको। टोटल क्वेश्चन जो एक सौ बीस रहने वाला है आपका। आपका अगर एक क्वेश्चन सही होता है तो एक क्वेश्चन के लिए आपको एक नंबर मिलेगा। उसके बाद आपका वन बाय थर्ड का निगेटिव मार्किंग है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन भी होता है। यहाँ पर आपके शिफ्ट के अनुसार जिनका कि हार्ड शिफ्ट हो जाता है उनको उनका नॉर्मलाइजेशन करके उनका नंबर बढ़ाया जाता है। और यहाँ पर दोस्तों मिनिमम पास परसेंटेज एलिजिबिलिटी की बात करें तो U R, E W S and O B C, N C L पैंतीस परसेंट और एस सी एस टी को यहाँ पर तीस परसेंट पास का क्राइटेरिया है। लेकिन ऐसा चलने वाला नहीं है, बस लिखने के लिए है, जिनका ज़्यादा नंबर आता है उन्हीं को उठाया जाता है। चार चार हज़ार पोस्टों पर वैकेंसी आई है, लेकिन दोस्तों मैं आपको सीना ठोक करके बोल सकता हूँ कि डेढ़ करोड़ से दो करोड़ बच्चे इस फॉर्म को भरेंगे, क्योंकि बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है कि मैं आपको बता नहीं सकता। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सिलेबस में क्या क्या क्वेश्चन आने वाला है। अर्थमेटिक से दोस्तों पैंतीस नंबर का आपका, आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा और फिर रीजनिंग से आपका यहाँ पर पैंतीस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। पैंतीस पैंतीस सत्तर हो गया, पर मतलब समझ लीजिए सत्तर नंबर का आपका मैथ से पूछा जा रहा है। और यहाँ पर किन किन चैप्टर से पूछा जा रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं, रिलेशन बिटवीन नंबर्स, यहाँ पर सारा चैप्टर का नाम लिखा हुआ है और पैसा तैयारी करिएगा। उसके बाद जनरल अवेयरनेस का में देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपसे पचास नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और यहाँ पर सारा चैप्टर का नाम भी लिखा हुआ है, history, art, culture, geography, economics, general polity, general constitution, sports, general science. General science का मतलब होता है physics, physics biology, chemistry. Physics, biology, chemistry से भी आपका यहाँ पर क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। इसीलिए आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सारा कुछ तैयार करना है। उम्मीद है कि दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में RPF कांस्टेबल रिलेटेड जितना भी इंपॉर्टेंट नोटिस था मैंने आपको बहुत ही अच्छे से बताया है। और इस वीडियो को देखने के बाद उम्मीद है कि आपके मन में किसी भी तरह की शंका नहीं रही होगी। अगर शंका रहा कुछ भी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वहाँ पर सारे शंका को आपका दूर किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कल से पंद्रह तारीख से RPF कांस्टेबल का फॉर्म भराना चालू हो जाएगा। मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना करके डाल दूंगा, आप वहां पर से जा करके देख सकते हैं कि किस तरह से बिना किसी गलती के फॉर्म को फिलअप करना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए।